ओम जय सियाराम मित्रों, स्वागत है आपका Adarsh Dharam सनातन धर्म के अनसुने कथा प्रसंगों के प्रश्नावली कार्यक्रम में। आज के वीडियो के माध्यम से हम श्रीमान शिवचरण जी, शिवचरण सिंह जी के प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, जो उन्होंने हमारे एक अन्य वीडियो विनय प्रेम बस भई भवानी खसी माल मूरत मुस्कानी के कमेंट बॉक्स में पूछा है।
तो यद्यपि शिवचरण जी आपकी पहेली में ना तुकबंदी है और ना ही आपने सही से लिखा है जो सबकी समझ में आ सके, किंतु आपकी भावना जो आप पूछना चाहते हो समझ में आ रही है, अतः इस अस्पष्ट प्रश्न का भी उत्तर दे रहे हैं। आपका प्रश्न है, सबल चोर सहजोर पहरुआ, सबल चोर सहजोर पहरुआ, ना पहरुआ के काया चोरी हुई, गे माल चलेगा लेकिन माल धरे नहीं लाया। ये कहाँ की स्टोरी है? प्लीज आप सभी को बतलाने की कृपा करें। आपकी पहली लाइन तो बड़ी ज़बरदस्त है, पर अगर आप उस पर थोड़ी मेहनत करते तो एक बढ़िया पहेली बन जाती, किंतु फिर भी कोशिश अच्छी है। आपके प्रश्न का शब्दार्थ, सबल चोर, सबल चोर का मतलब यहाँ महान बलशाली रावण से है। सहजोर, सहजोर का मतलब श्री राम लक्ष्मण से है। पहरुआ का मतलब पहरेदार है, और ना पहरुआ की काया चोरी हुई, पहरुआ की कोई काया चोरी हुई। शायद आप ये बतलाना चाहते हैं कि सीता जी तो अग्निदेव के साथ चली गई थी, उनकी छाया रूपी सीता की चोरी हुई। फिर आप कह रहे हैं कि चोरी में गए हुए माल मतलब संपत्ति को चोर ले तो गया लेकिन अपने घर नहीं लाया, अर्थात महल में नहीं लाया, उनको अशोक वाटिका में ही ठहराया गया था। आपकी बात बिल्कुल सत्य है।
श्री रामचरितमानस में इसका विवरण आता है कि सुनहु प्रिया व्रत रुचिर सुशीला, मैं कछु करब ललित नर लीला। तुम पावक महु करहु निवासा, जब लगी करहु निशाचर नासा।
जब ही राम सब कहा बखानी, प्रभु पद धरी हिय अनल समानी। निज प्रतिबिंब राखी तह सीता, तैसे सील रूप सुबिनीता। लक्ष्मण यह मरमु न जाना, जो कछु चरित रच्यो भगवाना। भगवान श्री राम माता सीता से कहते हैं कि हे प्रिया, आप ये हमारी बात सुनो कि जब तक हम एक नर लीला करने जा रहे हैं तब तक आप पावक में निवास करो, जब तक हम निशाचरों का वध कर रहे हैं, उनको नष्ट कर रहे हैं। जब भगवान श्री राम ने ये उनको कहा, सब कुछ बताया, तो भगवान श्री राम के चरणों को अपने हृदय में धारण करके माता सीता अग्नि में प्रवेश कर गईं और वहां पे अपना प्रतिबिंब, अपनी छाया रूपी सीता को वहां रख दिया और वो ठीक वैसी ही छाया दिखती थी जैसी कि स्वयं सीता जी थी। लक्ष्मण को भी यह जो कुछ हुआ, ये घटना, ये लीला, उनको भी नहीं पता था, क्योंकि भगवान ने उनसे भी छिपाया था। तो ये रामचरितमानस में भी इसका जिक्र है और दूसरी रामायणों में भी जिक्र है। तो शिवचरण जी, आपका प्रश्न बहुत वाजिब है और ये आपने बिल्कुल सत्य बात कही कि छाया रूपी सीता का रावण ने हरण किया था।
उम्मीद है कि आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा। अस्तु, जय सिया राम।